Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Rachna Pathak. सो अगेन मैं आ चुकी हूँ एक pw girls hostel की वीडियो लेके। जी हाँ, एंड वीडियो ये बहुत ही ज़्यादा छोटी होने वाली है एंड इन्फॉर्मेटिव, तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा एंड पूरी वॉच जरूर करिएगा। हाँ तो चलिए सबसे पहले ना लोकेशन की बात करते हैं कि ये हॉस्टल आखिर है कहाँ। हाँ तो लोकेशन की बात करूँ ना अगर मैं, तो ये जो girls hostel है ना वो है नया टोला में। लंच बॉक्स जानते होगे आप। अगर आपको नहीं पता है कि लंच बॉक्स रेस्टोरेंट कहाँ पे है तो आप थोड़ा सा गूगल पे सर्च कर लेना, आपको एड्रेस वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। तो आप बस लंच बॉक्स पहुंच जाना, वहां पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा मॉडर्न girls hostel, ठीक है ना। उसके अंदर आप जाओगे, ऑफिस में सारा कुछ बात बात कर लेना एंड वो आपको दिखाने के लिए girls hostel ले जाएंगे pw वाली, ठीक है। हाँ तो चलिए अब जल्दी से मैं आपको पूरा हॉस्टल एंड रूम दिखाती हूँ जो भी वहाँ पे खाली था, एंड उसके बाद रेंट वगैरह सब कुछ की बात करेंगे पूरी डिटेल्स में।
हाँ तो गाइस आप देख सकते हो ये है टू सीटेड वाला रूम, कुछ इस तरीके का। एंड रूम ना मुझे सच में यार बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा एंड आप लोगों को भी ज़रूर अच्छा लगेगा ये रूम, आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको सिंपली दो बेड मिल जाता है एंड साइड से आप देख सकते हो स्टैंड वगैरह सब कुछ मिल जाता है, सामान वगैरह सब कुछ रखने के लिए। नॉर्मली आपको फ़ैन और ट्यूबलाइट मिल जाती है, ठीक है। बाकी इसमें विंडोज़ वगैरह तो नहीं थी, बट मैं आपको थ्री सीटेड वाला रूम दिखाऊंगी ना, उसमें है सब कुछ, ठीक है। सो आप देख सकते हो बाहर से कुछ इस तरीके का लग रहा था ये रूम देखने में। इस तरीके से सीढ़ी वगैरह ना बहुत ही ज़्यादा साफ़ थी, नीट एंड क्लीन थी। एंड यहाँ पे साफ़ सफाई की व्यवस्था मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, जो कि और हॉस्टल में नहीं रहता है यार, इतना क्लीन तो नहीं ही रहता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बालकनी वगैरह सब कुछ दिया हुआ है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, एकदम न्यू बना हुआ था, बेसिंग वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है, आप देख सकते हो। हाँ तो गाइस अब ना थोड़ा सा थ्री सीटेड वाला रूम भी देख लेते हैं। सो आप देख सकते हो ये कुछ इस तरीके का रूम है एंड इसमें ना आपको विंडो वगैरह सब कुछ इस रूम में आपको मिल जाती है। एंड आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा स्पेसियस है रूम, ठीक है ना, बिल्कुल भी कंजेस्टेड नहीं लगेगा आपको, अच्छी खासी स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाती है। सो ये रूम मुझे ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा, आप देख सकते हो। हाँ तो ये थोड़ा सा बाहर का नज़ारा देख लीजिए, यहाँ पे बेसिंग वगैरह सब कुछ लगी हुई थी एंड देखने में ना एकदम न्यू न्यू ये हॉस्टल लग रहा था, लग रहा था न्यू ही बना है, शायद न्यू ही बना था, इस वजह से इतना नीट एंड क्लीन था एंड वहाँ पे साफ़ सफाई की व्यवस्था भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। सो अब चलिए थोड़ा छत देख लेते हैं। तो सो छत पे आप देख सकते हो मेस का सिस्टम छत पे ही था एंड यहाँ पे लड़कियाँ खाना भी ले रही थी, आप देख सकते हो। एंड छत में आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ, छत भी काफ़ी बड़ा था, काफ़ी अच्छा था, तार वगैरह सब कुछ टांगा हुआ था जिस पर आप अपना कपड़ा वगैरह सब कुछ पसार सकते हो लाइक, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो खाना वगैरह सब कुछ बन रहा था ऐसे ओपन में एंड यहाँ पे लड़कियाँ खाना ले रही थी।
एंड यहाँ पे आप थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके फूड मेन्यू भी चेक कर लेना। एंड हॉस्टल मुझे बहुत अच्छा लगा।
हाँ तो ये तो थे रूम। अब ना थोड़ा सा रेंट की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जो भी मैंने आपको ट्रिपल बेड दिखाया ना, उसका जो रेंट था ना वो था बावन सौ रुपये, मतलब पाँच हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। सेम आपको उतना ही सिक्योरिटी चार्ज लग जाता और छः सौ रुपये आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी लग रहे थे वहाँ पे, ठीक है ना। हाँ तो अब बात कर लेते हैं टू सीटेड रूम की, ठीक है। तो जितना भी मैंने आपको टू सीटेड रूम दिखाया ना, उसका जो रेंट था ना वो था पचपन सौ रुपये, मतलब पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। सेम आपको उतना ही सिक्योरिटी चार्ज लग जाता और साइड से आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी या फिर जो भी एडमिशन वगैरह का चार्ज रहता है वो था छः सौ रुपये, उसी में आपको सब कुछ लाइक हो जाता है, ठीक है ना। एंड वहाँ पे सिंगल बेड अवेलेबल नहीं था, क्योंकि सिंगल बेड ऐसे कोई लगाना नहीं चाहता, क्योंकि पूरा रूम लाइक एक ही लड़की के लिए हो जाता, उसमें वो लोग दो तीन बेड कर देते हैं तो अच्छा खासा हो जाता है, समझ रहे होगे। सो, यही था ओवरऑल हॉस्टल जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सो, यही थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि आप लोगों को अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अमेजिंग वीडियो के साथ। उसके लिए bye, take care, thank you.